नमक ज़्यादा हो जाने पर क्या किया जाए? अगर आपके पास उबला हुआ आलू है तो आप उसके बड़े-बड़े टुकड़े सब्ज़ी में डालकर पका लीजिए। आलू अतिरिक्त नमक सोख लेंगे और नमक सही हो जाएगा, लेकिन इसमें दाल सब्ज़ी की रंगत ख़राब हो जाती है, क्योंकि कहा जाता है ना, खाना देखने में बढ़िया बना हो तो खाने वाला खुद ब खुद खिंचा चला आता है। अगर आप टमाटर प्याज की ग्रेवी बनाकर सब्ज़ी में मिक्स कर दें तो ये उपाय नमक मिर्च दोनों ही स्थितियों में कारगर है। और ग्रेवी बनाते समय आप उसमें बाकी के मसाले भी डाल सकते हैं और खाने की शक्ल सूरत भी अच्छी बनी रहेगी। आलू के पकौड़े बनाते समय उसमें एक चुटकी हींग और थोड़ी सी कसूरी मेथी डालिए, स्वाद और भी बेहतरीन हो जाएगा। कभी-कभी माड़ वाले चावल बनाते समय उसमें पानी कम रह जाता है, तब आप सोचते हैं कि क्या करें, पानी गर्म करके डालेंगे, इतने में तो चावल भी गड़ जाएगा। आप उसी समय उसमें ठंडा पानी डाल दीजिए और आप पाएंगे कि चावल एकदम से पक भी गया है। तुरंत उन्हें छान लीजिए, चावल एकदम खिले हुए बनेंगे। अगर ना खिले तो आप उसमें एक नींबू निचोड़ कर मिला दें। कभी-कभी चावल थोड़े से पीले आ जाते हैं या फिर पुराने हों तब भी ऐसा हो जाता है। आप उन्हें दूध के बर्तन को बिना धोए उसमें बनाइए, चावल सफ़ेद बनेंगे और अगर तब भी ना बने तो उसमें एक नींबू निचोड़ लीजिए। यदि नींबू में से सारा रस न निकल पा रहा हो तो उसे थोड़ी देर गुनगुने पानी में रख दीजिए। नए बर्तनों से लेबल हटाने के लिए लेबल के दूसरी साइड से गैस पर बर्तन गर्म करें और फिर सूती कपड़े से थोड़ा तेज़ी से रगड़ दें, लेबल आसानी से उतर जाएगा। अक्सर स्टील वाली चाय छलनी काली पड़ जाती है, उसे साफ़ करने के लिए गैस जलाकर उस पर दो से तीन मिनट छलनी रखें, उसे अच्छे से घुमा घुमा कर गर्म करें, फिर ध्यान से उसे स्क्रबर से मांज लें, छलनी नई सी चमकने लगेगी। यदि आपको आटा गूंदते ही उसकी रोटी बनानी है और आपके पास उसे रखने का समय नहीं है तो गुनगुने पानी का प्रयोग कीजिए, इससे रोटियां मुलायम भी बनेंगी। दाल यदि ज़्यादा गाढ़ी हो गई हो तो उसमें ठंडे पानी के बजाय में पानी उबाल कर डालें, इससे दाल और पानी अलग-अलग नहीं होंगे। अधिकतर घरों में दाल को नमक और हल्दी डालकर उबाला जाता है, फिर उसके ऊपर से तड़का लगाया जाता है। आप इससे दूसरी तरह भी बना सकते हैं, जैसे पहले कुकर में ग्रेवी बना लीजिए, फिर दाल और पानी डालकर कुकर बंद करके सीटी लगाइए। अगर आपको कभी खाना बनाने की जल्दी है लेकिन आपको उसके लिए प्याज टमाटर भी काट कर तैयार करना है तो एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दीजिए। इसी बीच में पानी गर्म हो जाएगा और आप उसे दाल सब्ज़ी में डाल पाएंगे, जिससे उसे बनने में समय कम लगेगा। पास्ता या मैक्रोनी उबालते समय कुछ बूंदे ऑयल या घी डाल दें, साथ ही थोड़ा सा नमक भी डाल दें, इससे वो आपस में चिपकेंगे नहीं और नमक उसमें अच्छे से रम जाएगा। सूखी अरबी की सब्ज़ी बनाने के लिए उसे उबाल कर बनाने से बेहतर कच्ची काट कर बनाएं, इससे वो चिपचिपी नहीं बनेगी।